अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं my viewers? Welcome to another vlog and good morning. जी तो ये ब्रेकफास्ट हो रहा है, जलेबी आ गई थी बाबा के घर से और Arsal के लिए मैं सैंडविच बना रही हूँ। ये कब से चॉकलेट सिरप रखी हुई है, आज मैं इसका कुछ करती हूँ वरना तो इसकी डेट एक्सपायर हो जाएगी, इसलिए मैंने सोचा है आज इसका कोई ख़ात्मा करते हैं। ठीक है जी, ये करेंगे। उसके बाद हम जा रहे हैं अपनी फ्रेंड के घर। बेस्टेस्ट फ्रेंड है मेरी, बचपन की दोस्त है, मेरे बचपन की दो दोस्त थी, तीन थी, एक का कोई अता पता नहीं है, दूसरी यही है, और तीसरी मेरी जो बड़ी भाभी हैं वो मेरी बेस्टेस्ट फ्रेंड थी और हैं, लेकिन तब की बात कर रही हूँ। आज हम उनके घर जाएंगे, ठीक है, ये भी मैं एडवांस में बता रही हूँ। वहाँ पे हीटर लगाई थी मैं रूम में ताकि रूम टेम्परेचर बेहतर हो जाए, बहुत ज़्यादा ठंड है आजकल। जी गाइस, तो ये है विंटर ड्रेस, वो भी मेरा, ये दिया था मुझे मामा ने और यही सूट मैं आज पहन के जा रही हूँ अपनी फ्रेंड के घर। जी तो ये सर्दियों का सूट मुझे गिफ्ट हुआ था जो कि पहनने पे बहुत खूबसूरत लगता है, अब भी लग रहा था लेकिन पहनने पे ज़्यादा अच्छा। तो Arsal और अनुशे सबसे आगे हैं, ये किसी और के घर जा रहे हैं <laughs> ये इस घर में हमने जाना है, तो वो भूल गए थे, मैंने कहा जाने दो इनको, <laughs> इतना तंग करते हैं ना। और वहाँ जाके जो इन दोनों की लड़ाई हुई थी, अस्तगफिरुल्लाह। जी हम हो गए इनके घर इंटर, और इनका बहुत प्यारा घर है माशाल्लाह, नया बनवाया है। जब नया बनवाया था एक दो साल पहले, तो फिर तब भी हम गए थे, वैसे आते जाते रहते हैं। प्यारी थी। तो ये है जी इनका बेडरूम, ये है टीवी वॉल, तो बहुत प्यार लग रही है। बच्चों का रूम है जी, वाह बहुत खूबसूरत। ये इन्होंने बनवाए थे ऑर्डर पे बेड जो बच्चों के नज़र आ रहे हैं हमको, तो बहुत ही अच्छे थे और रीज़नेबल प्राइस थी। हाँ जी, बस अब से लड़ाई शुरू समझे। अब अनुषे और Arsal बैठ गए हैं जी, ये झूला झूल लेंगे, फिर उसके बाद अलमीर की बारी है। और ये सारे खाने टेबल पे आ चुके थे, तो फिर मैं कह रही थी अभी मुझे वीडियो बनाने दे, अभी मुझे पिक्चर बनाने दे। <laughs> तो वो जिनके घर गए थे वो मेरी फ्रेंड कह रही थी कि क्या तमाशा है ये, तुम बच्चों का हाथ ही नहीं लगाने देती, बार बार कहती हो कुछ बनाने दो, बस छोड़ो ये सब। लेकिन मैंने कहा तुम्हें क्या पता, <laughs> चीज़ें ऐसी ही खानी होती हैं आजकल, ठंडी जब हो जाए फिर, क्योंकि वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, सर्दियों में घूमने का तो अपना ही मज़ा होता है। वैसे गर्मियों में हम कहीं भी जाते हैं तो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, लेकिन सर्दी में मुझे तो अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं भी प्रोग्राम बनाती रहती हूँ कि हम इस मौसम में कहीं ना कहीं जाएंगे। और ये डाइनिंग टेबल होगी, साथ में आपको सोफ़े दिखे दिखाऊंगी, वो भी ये फानूस हो गया, सारी मतलब डेकोरेशन की कोई भी चीज़ है ना, ये इन्होंने मुल्तान से ली है। तो सोफ़ा भी एल शेप में आजकल जैसे नए चल रहे हैं तो ट्रेंड में है और बहुत खूबसूरत लग रहा था। वैसे भी कलर भी इनका चॉकलेट था। और मुझे <laughs> Arsal और अनुषा का फ्यूचर यही लग रहा है कि ये लड़ लड़ के बड़े होंगे। <laughs> इनकी पता नहीं कब बनेगी आपस में। तो अलमीर ख़ान तो बस कोई एंजल ही बने हुए थे माशाअल्लाह, ज़रा तंग नहीं किया उन्होंने। Arsal को देखें कहना नहीं मानता, बहुत आगे चले जाते हमसे और, और हम घर आ गए थे। तो Arsal का दूध गर्म किया मैंने। हाँ जी, ये मैं एक ट्रिक आपको बताती चलूँ, बच्चों के दूध में थोड़ी सी हल्दी ऐड कर लिया करें गर्म दूध में, मतलब नीम गर्म हल्का सा, तो लाजमी, क्योंकि सर्दियों में अपना ख्याल नहीं करते, ठंड पे रहते हैं बच्चे, तो ये हल्दी बहुत सेहत के लिए अच्छी है। ओके जी, अब मुझे दें इजाज़त।